हेलो एक्जाम वारियर्स मैं दीपा अर्मा अब विप्षा एजूकेशन फॉर एक्सेलेंस के इस इर लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ जसे कि हम अपने एक्जाम चीर्स में हैं अपना समाजिक विप्षा माज को समाजिक विज्ञान का प्ड़ाओ और समाजिक सरूकाल यह चैप्टर बहुत इंपोर्टेंट है बच्चे क्यों कि इस डारी कित्ते माक्स के कोश्ण है इसको 100 से आपको क्या क्या है हम क्या पढ़ने वाले संसन पूरा क्या है जो समाज समाजी सरुकार साशन विवस्था तो मारी साशन विवस्था कैसी है केंद्री साशन विवस्था राज्य साशन विवस्था तो इस शेप्टर में हम क्या पूरे केंद्री साशन विवस्था को देखने वाले ठीक है इसमेंट क्या है शक्तियों का विकेंद्री करन कैसा है है ना कैसे है राज जिया स्वारी केंद्र फिर राज जिया फिर क्या है हमारे नगर आते हैं और उसके बाद उसमें क्या है संसद संसद में क्या है राष्ट पती लोग सभा राजी सभा तो इस सब के बारे में पढ़ना से कौन चाह आता है निर्मान कौन करता है स्कारियनमान कौन करता है थुट में चastern चाहट mindset करते हैं यह कि है हमारा मांड मेर्स फुरे चैप्टर में हम चीजे में हमीं क्या दील flare ने है और कहां कहां से करो छोशन आ सकते हैं उसके बद संगी विधाय का संसत्मत्र है इसमें क्या सकता है लोग सभा राज impeachment औरकुं आता है हमारा राष्टपती, ठीक है इसी में हम राश्टपती की सक्तिया पढ़ेंगे प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत पढ़ेंगे कि ये दोनों के कैसा संबंध है राश्टपती को क्या है राश्टपती को सलाह देने के लिए क्या होगी प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत होगी तो प्रधान मंत् गर के कुछ structure change होते हैं हमने पुराना घर बनाया फिर कुछ दिन बद नया घर बनाया कहीं का कुछ क्या हो गया दिवाल कुछ गिर गई तो उसको नया बनाया उसी दिए क्या है समीधान में बदलाओ आते हैं कैसे बदलाओ कि पहले जो बने हुए थे अब लगत अच्छा समाज की बदलती प्रसुती के नुसार सविधानने बदलाओ तो आप इसको पढ़ेंगे ठीक है तो यह chapter पूरा है बट्चे तो इसमें important बोलोगे तो विधाई का है आपको यह star mark है राश्पती के शक्तियां प्रधान मंत्री के शक्तियां और नयाय पालिका ठीक है यह चा राज्री का तरीका प्ताते जाऊंगे और उसे को आपको क्या है आप से लिखते जाना है ठीक है चलो अपनल चैप्टर पर करते हैं समिधान में राजनितिक संस्थाओं की संअरसयना एक होती है केंद्र केंुरिध संथां पूरुरी नषी शक्तियां होती है वो किसमें होत जोड़ा गया हमारे हमारे क्या है सभिधान जोड़ा गया पहले क्या था हमारा Verघ्र उर राज्य लेकिन बाद में क्या है इसको भी नीचे लवड़ी जोड़ा गया थिए तो इसमें चाथि शक्ति का विभाजन कैसे होता है कानून बनाने में लागू करने में नया करने में इसके लिए एक अलगाल एक सस्था है होंगी जो शक्तियों का विभाजन कैसे भई कि जो शक्ति है उसका कानून बनाने की उसको विध्याई शक्ति क्या है राज्य को भी मिलेगी केंद्र को म कि और निर्मान के संधान को कि यह समझा है कि तो आपको पहले वह समझने पड़ेगा कि तो आपको अभी संधान क्या है ठीक है शक्ति विभाजन क्या बहुत विधाईका, कारेपालिका और न्यायपालिका ये क्या है सक्ति विभाजन के सिधान पर कारे करते हैं विधाईका क्या करेगी भाई कानून और नितिया बनाएगी ठीक है हमारी संसद ये हमारी राज्य में विधान सभा कारेपालिका इसकरियानवन करेगी इसमें क्या आते है राश्ट पत्वपधे और प्रधान मंत्रोड की मंद्रपरिश्षद साया ग्राइपाली न्याएपाली का कई टा occurs का और हरजे तक बिलाव ये Chenalit के पचैनेले कहा है बिलासपूर में ठीक है तो आप मुझे ये बताएंगे कमेंट में कि भारत का मुख्षिनाय अधिश कौन है CGI of India Chief Justice of India और 36 गल का मुख्षिनाय अधिश कौन है ठीक है उच्छ ना लेका ये दो आप मुझे कमेंट सेक्शने बताएंगे ठीक है मेरे बच्चो चलो शक्त पालिका अपने जगा पूर्णरूप से काम करेगी विधाईका अपने जगा पूर्णरूप से काम करेगी सेम लेवल पर क्या है जो न्याय पालिका है वो अपने जगा पर काम करेगी लेकिन न्याय पालिका तो सतंत्र है लेकिन ये जो विधाईका और कारेपालिका क्या व संसधि में होती है विधाइका है तो इन दोनों के काम नहीं कर सकते इसलहे क्या है शक्ती प्रिथक करन के सिधान है लेकिन कैने सक्टि प्रिथक करन के ठीक है क्योंकि संसदी लोग तंत्र है या जहां नाय पालिका की संधान तो पूर्ण है पर विधाईका और कारेपालिका एक दूसरे पर निर्भर है इस प्रडाली में कारेपालिका मंत्री प्रदिशत विधाईका संसद का ही अंग होती है मंदिर परिशत के सदर संसत के सदर से होते हैं और उसके प्रति जवाब दही होती है वही है जो मंदिर परिशत है वो कारेपाली का वो किसके प्रति जवाब दहीता है उनकी विधाई का तो यह क्या दोनों तो एक सद करें ड़े तो पूर्ण रुप स्वतंत्र का है क्या? नहीं. इसलिए हमारे हाँ सिमित सक्ति प्रथक करन का संधान अपनाएगे मेरे बच्चों. ठीक है? दूसरी और कारेपालिका जिसका अध्यक्षराश्पती होता है, संसत के सत्रों को बुलाता है और कारेपालिका बुलाती है और त कारेपालिका बनाती है लेकिन उस कारेपालिका बनाती है लेकिन उस कानून को बनाने में क्या है? कारेपालिका साहिब करती है और कारेपालिका बिधायका को बताती है कि कब सत्र बुलाना है कब कौन से नियम बनाने ठीक है? इसलिए कि दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े होते है ठीक है? तो इस तरह से आप पांसर लिखेंगे. ठीक है मेरे बच्चों चलो आगे बन लेजे आप राश्टपती लोकसभा और राजसभा संगी विधाईका हमारी संगी विधाईका को संसत नाम दिया गया है जो राश्टपती दो सदनों से बन कर बनती है ठीक है अगर राजविधाईका की बात किये जाये तो हमारे क्या विधान सभा है ठीक है और जिसमें लोकसभा और राजसभा के ही क्या है been क्या है कारेपालिका मतलब यहीं के लोग क्या है मंत्री बन सनसथ है अमिश्या हो गए मोदी जी हो गए ये सब क्या है ये लोग सभा राजसभा के ही क्या है क्या होंगे ये सदस्य होंगे लोग संसद है न तो इन ही लोगों से मिलके क्या बनेगे इनकी मंत्री मंदर ठीक है मेरे बच्चों तो संग समझ गए संग के अंदर कौन को ना आएगा स अंसत्के अंतरगत, राष्डपती, लोकसभः, राजसभः ठीक है तो अभी हमको क्या इनके बारेMें पढ़ना है ठीक है, को पहले देखते हैं संघी में संघी साशन मतलब क्या होती है केंदर और राजे तो हम अभी किसके संघी साशन में में तीक प्रत्यक्ष के पहलता है ऑर प्रत्यक्ष इतने इतनी जो सब उतना कि भूसिते हैं तो हमारे ने यहांसे पया수 रत्यक्ष को अगर 36 गड़ की बात करे जाए तो लोकसभः क्या है लोकसभः में 11 संसद हम लोग चुनके भेशते हैं वही राजसभः में 5 संसद को हमारी विधान सभः के लोग भेशते हैं ठीक है इतना चीज आपको समझे ना अच्छी बात है बच्चो ठीक है तो अब आते हैं संसद म इनका क्या हुआ प्रत्यक्ष चुनाओ और ये क्या हुआ अप अप्रत्यक्ष ठीक है यह समझ गए चलो अब हमको संसद के बारे में पढ़ना है है प्रमुक अंगों के नाम बताते हूं किसी एक अंग के दो कारे लिखे ठीक है बई संसत का नाईक काम क्या है इसका काम को उच्छ नालेते को देकर संसत को क्यों दिया जाता है या भारती संसत के कारियों और शक्तियों का विवर्णन किजिए एक मिन सीधा आपको लोकसभा राजसभा के कारियों को बताना है ठीक समझ गया चलो पढ़ते हैं संग लोकसभा रा निर्वाचित होते 230 और राष्टरपती द्वारा 12 लोगों को डायरेक्ट भेजा जाता है फिक है वही लोग सभा में होगे जिसमें 550 को हम वोट के दोरा भेजते हैं और यहां दो लोगों को राष्टरपती भेजते हैं ठीक है बच्चों मेरे उमीदवार की आयू तो राज् से, दिए काल बजट तो यही से, डाला, से, जोशवते हैं, आधिवेशन जच्छान, पि इए लिए 25 न शेजक अमेन, सत्र यहीं उल्ड, सकते हैं, सभाती कौहां बैठता है राजसभा का ऊपड़ा रया चैहने अध्यक्षट टो अपने ही में से नियुके एक सफ़ासिशete को चुनते हैं जब पूरा साथ необходимо क्या worker करने कर देंगे क्या नई यह अगर कुछ कार्गर हो रहा है तो हम सब को क्या करेगा बताएगा तो वैसी क्या होता है हर सदन में एक अध्यक्ष होता है जो एक में कुरसी में बैठता हो फिर बोलते है चलो शतर के शुरुआत करो चलो आप प्रेश्ण पूछो आप उत्तर दो कोई कुछ बोला तो फिर वहां से खड़ совсем और ऐसाथ नहीं कोई चल कर जा रहा है कोई हैं कोई तो यह संसत की कार ने को पूरा टेलिवीजन हम कोई कोई देख सकते हैं लो तो आपको कभी टाइम हो तो संसत के कर वाही को तो कितने लोग को बना चाहिए, तो कुल सदस्य है, उनके कितने 10 प्रतिशत लोगों को, ठीक है, एक बट्टा 10, जैसे यहां 552 है, तो 10 मतलब 50 से 55 लोग होंगे, तो वो क्या है, वो 70 पे लोग बैठ सकते हैं, जैसे क्लास में कोई टेस्ट होना है, तो टेस्ट में अगर तो टीचर टेस्ट लेगी, सेम ऐसी है, अध्यक्ष क्या करेगा, सत्र बुला दिया, लेकिन सब नहीं आए, तो वो बोले, अच्छा 500 लोग है, बचास तो आ गए न, मैं सत्र ले लूँगा, तो यही क्या होती है, संसत की कारिवाही, कि संसत में सत्र बुलाया जाता है, त बताता है कि अब हमारे संसत में सत्र बुलाया जाना चाहिए, ठीक है बड़े बच्चो, चलो, आगे बढ़ते, तो हमें क्या पढ़ना है, संसत की कारियों को देखेंगे, तो यह संसत क्या है, हमारे पूरे केंद्र की, एक मुख्य क्या है, एक युक्ति है, मतलब कहा हमारे लिए क्या है, नीती निर्मान करती है, ठीक है, तो कि संसत की कारियों को देखेंगे, तो विधाई शक्ति, मतलब क्या है, कानुन बनाना, सविधान संशोधर करना, वित्ती शक्तियां, मतलब बजट की स्विक्रिती, अभी देखो, एक फरवरी को बजट आया, हमारा बजट कौन पेश करता है, वित्तर मंत्री, हमारे हां की वित्तर मंत्री कौन है भई, एन सितारमन है न, तो उन्होंने क्या किया, हमारे हां का बजट पेश किया, ठीक है, प्रशाशनिक शक्ति इनको क्या मिली है, कारे पाली का पनियंतरन, कारे पाली का बोल जा तो प्रध सब्सक्राब एक रध़ों के लोग फिंगे उनकी राष्ट्रपती संशति की राश्व लोग करते प्राष्ट्पति हैं और मद धिर्ट में सब्सक्राइब प्रदेश को सचालन करने के लिए क्या होता है हमें तुरंद कुछ फैसले ने पड़ते हैं तो इस वित्ति आपातकाल के समय नियम नितिकर निर्हान कौन करता है हमारी संसत तो यह क्या होता है संसत की कारिय ठीक है आप ऐसा टेबल भी बना दोगे ना बच्चे दो से तीन मा इनको बस अच्छे से कदा है जैसे आप कर दीजे विधाई को कारिय कानून बनाना तो और सा विधान संसुटतर इसके दो से तीन लाइन लिग देए ठीक है बजट की स्विकृति आप यह बदा जिए कि संसत में बजट फरवरी में पेश किया जाता है जिसमें फिर दोनों इनको बनाओ और दो से तीन कारियों को ही आप क्या कर दो बता दो तो आपका क्या है डेर सो से एक सपच्छतर शब्द हो जाएगे और नहीं में आपने अगर क्या है जो इन चेकर है ना वो पूरे आंसर को नहीं पढ़ता है उसने आपने क्या अच्छे चीज़े लिखी है उसको चेक करता है तो अगर आप ऐसे अच्छी चीज़ों को बनाओंगे ना तो आपके अंसर बहुत अच्छी होंगे है ना तो आप इसको बीजविश में क्या करो स्क्रीन शॉट ले रिया करो है ना और अपने बुक्स में भी देखा करो कि कैसे क्या चीज़े लिखी है अपके पूरे बुक में क्या स्ट्रक्चर फॉर्म में बहुत ज़्यादा चीज़े दी हुई है तो उस इस स्ट्रक्चर को याद करने की कोशिश करो मेरे बच्चो ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं विधाई कारे क्या है इनका कानुन बनाना सविधान शंशोधन करना अगर उसको किया उसको के यह शक्ति है , इन के पार हमारे केंड़य शरकार के पास और क्या होती आप तीन सूझियों बारे में सद्रशाया मतलब क्या होती है ? क्रियान्वान उसको कौन है उसको कौन नेखेगा विधाई का विधाई का मतलब लोग सभा राजसभा को देखेंगे हैं अगर कारे नहीं कर रहे हैं तो प्रती क्या है सकते हैं यह जो सरकार चल रही है उसके प्रति क्या करेंगे आप विश्वास प्रस्ताव लेंगे, तो यह क्या है, पूरे इस कार्य कहां चलते हैं हमारे संसत में चलते हैं, विच्टी कार्य मतलब बजट करना, बहस मनच मतलब कोई भी चीज़ आप किसी मंत्री से आप पूर प्रेशन पूछ सकते हो, या आपको एक प्रशन आ सकता है कि संसत को न्याईक कार्य के छेट्रे कंदर का संसत के कौन से कार्य आते हैं तो इसमें क्या है जैसे राष्ट्रपती उपराष्ट्पती को कौन चुनती है संसत चुनती है तो उनको हटाने का कार्य भी क्या है वो किन के पास है संसत के पास है तो क्या है ये महाभियोग वाला राष्ट्पती और उपराष्ट्पती को हटा सकते हैं और वो ऐसे हटा देंगे क्या नहीं उसकी जाष्परताल करना और जाष्परताल करना मतले भी क्या हुआ न्याय दे कि अगर किसी राश्च्ट्रपत्ति के ऊपर महाभयोग लगाया गया है, यानि महाभयोग कम लगाईगी, जब ऐसा पाया जाता है, कि वह अपने कार्य को अच्छे से नहीं कर रही है, और अगर आपके इपने टीचर के पास किसी को लेके गए, वह से उसने मुझे मार दिया, और नहीं मारा तो आपको बोलेंगे कि यह गलत काम नहीं करना चाहिए था तो क्या हुआ एक तरह के से उस स्टीचर ने क्या दिया आपको न्याय दिया तो यहीं न्याय देने का काम किसके लिए कर रही है संसद, लोक सभा और राजय सभा, किसके परिप्रेक्श में राश्टरपती और राष्टरपती की परिप्रेक्श में है इसलिए इनके लिए नायक कार्य क्या हुआ उनके ऊपर महाभ्योग लगाये है तो उसके जाट परताल करना ठीक है लेकि बात आती है किसे सुप्रीम कोड को क्यों नहीं दिया गया तो सुप्रीम कोड को नहीं देने का रिजन यह था कि क्या है यह क्या है उनकी दोरा चुने हुए है और यह जो संसत के लोग है वो जनता के प्रत्यक्षुनाओं के दरग है तो उनकी responsibility बनती है कि जो व महा भीज़ दौरा हटाया जाने का काम किस को दिया गया है तो देखो सविधान लंगन पर राश्ट्रपति को प्रद्मुक्त कर सकती है इसके लिए लुच्छे इकसर्ट में क्या है महाभीज का व्यवस्ता की गई है यह उप्र राश्च्पति को उसके पत्स हटा सकती है यहां उच्छतब नेले और मुच्छी नेले के नयाइधिशो को मुख्य चुनाओ आयुक्त नियंत्रक महाभी लेखा को हटाने के लिए राश्च्पति को शिफारिश कर सकती है यहां अपने सदस्यों या बाहरी लोगों को इसकी अबानना या विशेजादी कार के लंगन के सेम जी अगर संसद में कोई ऐसी है जो उसके कारिया को बाधा पहुचा रही है या उनके उमानना करी तो यह संसद को अधिकार होता है कि वो ने दढ़ दे तो यहीं क्या है उनकी नाइक कारियों के अंतरकत आता है ठीक है मेरे बच्चों तो आपको यह आंसर लिखना होग ठीक है चलो आगे देखते हैं कानून बनाने की प्रक्रिया में संसद कारेपालिका पर किस प्रकार नेरवर है इस बात का प्रभाव कानून पर सकरात्मक होगा या नकरात्मक ठीक है कानून बगानाने की प्रक्रिया में संसद कारेपालिका पर कई प्रकार से नियंदन करती कारेपली का मतलब है हमारे मंत्री मंदल मंदल में मोदी जी जी स mastery में 500-250 252 तो यह दो मिल समिल के मंत्री मंदल में तो 50 से 100 कोई लोग होंगे तो बाकी लोग क्या करें गें इन पर क्या करेंगे प्रस्ष्ण पुछरे हैं कि आप ने यूद्धेक पर चर्चा अगर कोई विध्याक कौन लाएगा का रिये का वह नया विध्याक लाती विध्याक और वह है उसको आप सबसे क्या discuss करना पड़ेगा फिर आप हो सकते हैं आप बताएगे यह जाए है ने साफसे वह जबी धनी है रहल है थेवा यह कुष damage जो सबने चाहें क्लीशार कने से सब्सक्राइब नहीं करता हैए है बिछ एलु म्हतं और करें विश्वास प्रस्तावर्थ tint रखर समझे आपके क्लास केITTब है ठीक है और वह दो-टी लोग मिलके कला क्रें do क्रावल कजा के कांड़नें तो जब यहां पैसे गया तो उनके लिए क्या लाए आविश्वास आपको क्या विश्वास नहीं है कि इन लोग अच्छा काम करेंगे तो आपने क्या किया उनके लिए आविश्वास प्रस्ताव लाए तो सेम चीजे जब हमारी मंदल है समझ लें किसकी भाषपा की सरकार है तो अगर पुरे सानसाट को लगता है को लहां और कई अलग अलग ग्रूप वाले हैं एक बाषपा की सरकार की मंतरी है जो अच्छे से काम नहीं कर रहे तो और क्या है अब विश्वास प्रस्तावर लाएंगे तो यहीं क्या होता है जब आप किसि के काम से खुश कि परचला कोई नदी का बान तूटने वाला है या अगर चाइना हमारे इंडिया पर क्या करने वाली है आक्रबन करने वाली है तो यह तो सबसे बड़ा मुद्ध हो गया तो हम क्या करेंगे जो बजट को रोग देंगे क्या करेंगे उस ततकालिक मुद्धों पर पहली बात क कि बढ़े अगर चाइना वार्व करने वाली है तो हमें कैसे रुसरक्षा करें चाहिए हमाई देश के लिए क्या के ववस्था करके रखने पड़ी तो यह क्या करें तो शत्र संसत क्या करती तो यहीं क्या है रही है?」 तो यह क्या है कानवमन मिडाने के प्रक्रिया है कैसे किकियों को रुख सकते हो क्यों कि अंतता कारे publish उथाईका कि आधिका कROANSि करती है बहुत जारी जो लोग है वह उस विधाइकां, जो नाए विधेया का यसे सहमत नहीं भोंगे तो वह नहीं बन एक ठीक है है, आप आगे चलतेए, संघी कारीपालिका में हमने क्या थे देखा? हमने सांसत को देखा? सॉरी, हमने संघ हमें क्या देखा? राष्ट पति और लोगसभण रााज़ इसपथा को देख लिए अब क्या आते है हैं हम विधायका को देख रहेती पहले, अब किस पर आगे कारीपा राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए कौन होगी प्रधान मंत्री और मंतिपरिशत की एक ग्रूप होगी जो क्या है राष्ट्रपति को सलाह देगी तो यही सब मिलके क्या बनाते हैं संगी कारेपालिका तो चलो अब हम इनके बारे में अच्छे से पढ़ लेते हैं संगी का प्रधान मंत्री के मिए अगर आप चिस के लोग सभा है राजवा के सदसी हो कि तो इसलहें 25 वर्श सब सकता है जब रूर्लिंग पार्ट्री मतलब प्रधान vivo मतलें इस एक हम सबया वह-भ मतल्यए प्रधान मंत्री बनता है ठीचे? अब नियुद्थित एवा नियुक्ति के बंतितिती, तो यहाँ? अब प्रतेक्ष प्रणालि, अनुपातिक प्रतितिति की एकल सẫंकरमणी मतलब द्वारा, मतलब क्या है? जो संसद है, संसद मतलब लोग सभा और राजय सभा और हमारे हर राज्यों के विधान सभा के लोग, सभी लोग मिलके किया है, राष्ट्रपती को चुनते हैं, क्योंकि राष्ट्रपती को हम लोग नहीं चुनते हैं, जो हमारे दोरा चुने हुए लोग है, हमारे दोरा चुने हुए लोग कौन है भई, विधायक और संसद, तो प्रजट्रपती का चुनाओ करते हैं ओपर आष्ट्रपती का चुनाओ प्रत्यक्षपनाली के संसत के सदसिरी करते हैं राष्ट्पती द्वाला response लोगसभा के महुमत में नहीं देखा जाता अगर किसी को प्रधान मंत्री बनाना है या कोई party जब क्या है केंदर में किसकी party होगी ये कौन डिसाइड करता है जिसको लोक सभा में भौमत प्राप्त हो ठीक है सेक्षनिक योगियता ऐसे कोई भी इन के लिए निधायत नहीं किये गई है थीक है कोई कितना भी पढ़ा हो वो क्या है राष्टरपती पॉपरश्पती और प्रहन meant रोब सकता है ठीक है आगे देख तो अगर राष्टरपती है उनको कौन दिलाता है भई Chief Justice of India ठीक है कारेकाल पदग्रहन से 5 वर्ष इनकी भी पदग्रहन से 5 वर्ष और लोगसभा की समाप्ती पर या लोगसभा में विश्वास प्राप्त हो नहीं तक ठीक है लोगसभा अगर तीन साल ही चला तो प्रधान मंत्री का का अगर प्रधान मंत्र की से 5 वहां से खताने की प्रक्रिया महाभयोग की प्रक्रिया के लोगसभा के सदस्य के भूह मत में से अगर अगर ऐसा लगता है कि मोदी जी को अब भाशमास से चोड़के कॉंग्रस पर चली गई है तो क्या है जो हमारी प्रधान राष्ट्रप्ति है उनको पत से इस्थिफा देने को कह सकते हैं तो क्या है ? किसी भी व्ह frightened का प्रधान मंत्री गणते हैं जब लोग सभह में उनको क्या है ? विश्वासाथ प्राप्त हो मतलब उनकी दुद्ढ़ विश्वास प्रथबता है तब भी तक वो प्रधान मंत्री रह सकते हैं तो यह क्या है हमने कारेपालिका के सदस्यों के योग गिता उनकी कारेकाल को पढ़ा ठीक है अब हम आते हैं राष्टपती पर अभी हमारी वरतमान राष्टपती कोई है भई द्रौपती मुर्मुजी है ना आपको क्या है इनके बारे में कुछ चिज़े आपको जानके रख अबनाम मात्रकट साशक नहीं है इस परश्ट किज़े मतलब को क्या राष्टपती के वह जिस्कान में कहा गया है क्यानृग अनुषे चेहौतर में कहा गया है कि राष्टपती को सलाह देने क्लि Campean तो क्या राष्ट्रपती के वाल उनके अनुसार कारी करेगा तो क्या सवतंत्र नहीं है यह राष्ट्रपती के कौन कौन से शक्ति है जो राष्ट्रपती को दी गई है मतलब आपको राष्ट्रपती के कारे शक्तियों के बारे में यहां पर लिखना है ठीक है चलो देखते है राश्ट्रपती की शक्तियों की बात की जाए तो कारेपाली का संबंधी का शक्तियां मतलब सत्रबुलाना या कोई कारेपाली का ने कुछ विधाय का लाई है तो उसको सहमती देना नहीं सहमती देना ये किस के हाथ में होता है राश्ट्रपती के हाथ में होता है शैने सक्ति विद्धाई शक्तियां विध्यों पर समय हती देना अपातकाल चल रहा है और लगता है कि हमें कोई नियम बनाने की है तो राश्ट पति क्या है अध्यादिश जारी कर सकता है कि आपको इस पर नियम बनाना है आप ये मंत्रि मंडर को कह सकती है तो ये सब शक्तियां किनकी है राश्टपती, तो राश्टपती के पास ऐसा नहीं है भई कि उसी प्रधान मंत्री की काम सुनेगा, उसके पास स्वतंतर कई स्वविवेग शक्तियां होती है, ठीक है, जैसे भारत के सविधान में अप्चार एक रुप्षे संग्य की कारपाल इनको तो हम कैसे बोल सकते कि नाम बत्र का है, ये सब तो उनके शक्तियां मिली है, लेकिन क्या होता है, राश्टपती को अपने विवेग से तै करता है, उधाने के लोग पढ़ क्या है, बहुत साइची चीजे जो होती है, उनको क्या है, ये जो जितनी भी कारी है, है ना, मिली तो है, लेकिन ये किनके सलाह पर करता है, प्रधान मंत्री और मंदल के सलाह पर, तो क्या बोल देंगे कि उनका अपना स्वविवेक नहीं है, वो सिप नाम मत्र के शाशक है, नहीं, उनको कुछ ऐसी चीजे मिली है, जिसे ये बताती है क्यों उनको अपने पास भी प्रधान मंत्री बनो, और लोग सभा में क्या करो, अपनी बहुमत साबित करो, ठीक है, तो ये केस के स्वविवेक पे है, राष्ट्रपती के स्वविवेक क्या है, तो राष्ट्रपती क्या है, उसे पुनर विचार के लिए भेज सकता है, कि ये क्या सकता है, कि इसमें मु और मंतिर पंडल की क्या सला को मानना हो ठीक है तो आप इस तरीके से ये दोनों चीजों को पूरा जब लिखेंगे तब आपको क्या है एक आंसर फोगा ठीक है आप पहले राश्ट्पती की शक्तियां बता दो क्या क्या है फिर ये बताओ कौन से शक्ति प्रधान मंत्री और म करता है तब ये आप बताओगे कि वह असल साशक है ये नाम मात्र का साशक है ठीक है तब ये आंसर आपको क्या है पूरा होगा ठीक है अगर राश्ट्पती के अल्ड़ शक्ति की बात कि जाए तो कारेपाली का शक्ति है मतलब महत्वाट्वापुन राज्यपाल मंत्री मं प्रधार मंट्री की सलाक लिए मंत्रियु के नियुकती करता है, तीनों से नव का मुख्या होता है, युद्ध सान्ति की मियत ङोनता है, जासे अभशना करता है अब अब हमने भारादेश ने चाइना के साथ वाद कर लिया है और जब वाद खतम हो जाएकर तो बताएगा कि अब सभी चीजे समाने सिती में हैं और हम युद्ध विराम की घोशना करते हैं तो यह घोशना कौन करेगा फ़री राष्ट्रपती करेगा नाई शक्तियां कई पर हो उनकी विधाई शक्तियां होंगी वित्विधयक हो गया उनको लिए करना भायत कि में आकास्मिक निधी पर नियंतन करना जैसे क्या होता है कुछ फंड होते हैं जैसे कोरणा काल में था अचानक से आई और उसमें हमको पता ही था कितने खर्चे होने तो यह खर्चे के राज्य और केंद्र के बिच क्या है जो पैसे आते हैं केंद्र के उनको बटवारा करती है ठीक है अपातकल इन शक्तियां राज क्या है युद्या बाहय अक्रमन पर शत्र विद्रो के उत्पढ़ना अपातकल की घोशना करना राज्यों में राश्टपती शाशन लगाना मतलब अब क्या है यहां विधान सभा काम नहीं करेगी केंद्रे कनुसार यहां काम होगा यहां ऐसा होगे कि देश में वित्ति मतलब पैसो की बहुत तंगी आ गई है तो देश में आर्थिक संकट आ गया तो वित्ति अपातकालवी की घोषना कौन कर सकता है राष्टरपती क अब ही तक हमने राष्टरपती तक समझा है अपने कारेपालिका में अभी हम प्रधान मंत्री मंत्री मंदर और उसके बाद क्या है नायपालिका को भी समझेंगे यह अपने next lecture में लेखेंगे तब तक आपके इस lecture को अच्छे से पढ़ो और अपने तयारियों में बहुत अ अच्छे से करना है ठीक है तो अपने तयारियों अच्छे से करते रहो इसके next lecture में हम क्या प्रधान मंत्री और नायपालिका के बारे हम बात करेंगे तब तक पढ़ते रहो मेरे बच्चों बैस्ट अप्लक